Vrishchik rashi वालों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर आपकी खुशखबरी और तरक्की देखकर दुश्मनों की आंखें और मुंह दोनों ही फटी की फटी रह जाएंगी। कानों में सुना यकीन नहीं होगा, वीडियो को देखने के बाद सब कुछ पता चल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज की पूरी वीडियो ग्रह गोचर एवं आपके चंद्र राशि पर आधारित है। आपको बताएंगे कि आने वाले अगले 24 घंटे ग्रहों की स्थिति कैसी रहेंगी, क्या-क्या योग बनेंगे और इन सभी का असर आपके राशि पर क्या होगा, कौन-कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, किन-किन क्षेत्रों में लाभ होगा, आपका पारिवारिक जीवन, आर्थिक स्थिति और धन को लेकर स्थितियां कैसे व्यतीत होंगी, समस्त जानकारी देंगे ग्रह गोचर के आधार पर 100% सटीक। इसलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, ज्ञान व बुद्धि के दाता भगवान श्री गणेश जी के जो भी सच्चे भक्त हैं, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय गणपति महाराज अवश्य लिखिएगा। दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी के महाराज आशीर्वाद से आपके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे, तो आप जरूर लिखिएगा। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं आपका राशिफल। Vrishchik rashi वालों, आपके किसी करीबी के जीवन में कुछ समस्याएं चल रही है और आज आपको उनकी बात सहानुभूति से सुननी पड़ेगी। ऐसा हो सकता है कि आप उस आदमी की बातों से निराश और बेचैन सा अनुभव करें, लेकिन दोस्तों, आपको बिना किसी आलोचना के इस आदमी की सहायता करनी चाहिए। इससे आपके जीवन की बहुत महत्वपूर्ण दोस्ती या साझेदारी में भी प्रभावित होगी। इसके उपरांत जहां तक आपके स्वास्थ्य और फिटनेस रूटीन का सवाल है, आप कुछ दिनों से लापरवाही करते आ रहे हैं। अब समय आ गया है कि आप वापस ट्रैक पर आ जाएं, नहीं तो आपसे अपनी फिटनेस को लेकर जो जो प्रयास किए हैं वे सब व्यर्थ हो जाएंगे। हालांकि यह भी ध्यान रखें कि इसे लेकर खुद को बहुत अधिक परेशान न करें, नहीं तो जल्द ही आपका जोश खत्म हो जाएगा। सभी चीज़ों को तय वापस आने के लिए केवल 30 मिनट जिम में ही बिताना आपके लिए काफ़ी होगा। इसके उपरांत दोस्तों, आपके लिए जो समय होंगे, आपकी सुंदरता आज हर किसी को सम्मोहित करेगी और सब कोई आपका तारीफ करेंगे। आज आपके पास अपने पार्टनर के पास जाकर उनकी खबर देने का अच्छा मौका होगा, लेकिन ध्यान रखना होगा कि उनके पास वापस न लौटें और इस समय जाने देना ही आपके लिए ठीक रहेगा। आपका कोई दोस्त आपसे अपनी लव लाइफ के बारे में मदद मांग सकता है, लेकिन दोस्तों उनके चक्कर में पकड़कर अपनी लव लाइफ को इस समय ना भूलें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगे, आपके कैरियर बिजनेस के लिए जो समय होंगे, आज बड़ी और छोटी सफलताएं आपके कार्य क्षेत्र में दस्तक दे रही है। आपके द्वारा एक समय में प्रदान की गई देखिए सेवाओं के लिए भी कुछ भुगतान हो सकता है या आपको एक अप्रत्याशित बोनस मिल सकता है। एक लंबे समय से जो पदोन्नति अटकी हुई थी वह आपको वापस मिल सकता है। आपका पद ऊंचा हो सकता है या अलग से एक केबिन आपको मिल सकता है। बेरोजगार युवक या वे लोग जो अपनी मौजूदा नौकरी को छोड़ना चाहते थे, उनके लिए भी आज का दिन शुभ संदेश मिल सकता है। लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा सा प्रयास जो है अपना जारी रखना होगा। इसके उपरांत दोस्तों आपके मिलनसार स्वभाव के कारण आपके बहुत सारे दोस्त हैं जिनके लिए ये सभी विश्वसनीय नहीं है। आज किसी भी दोस्त पर अधिक से ज़्यादा विश्वास करने से पहले उनके बारे में अच्छी तरह से जान लें, पूरी जांच पड़ताल करने के बाद ही विश्वास करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। क्योंकि दोस्तों सितारे कहते हैं कि आज आपके साथ धोखाधड़ी हो सकता है। आज आप बिल्कुल स्पष्ट सोच रहे हैं और आप मुश्किल योजना बनाएंगे और उसे बहुत अच्छी तरह से क्रियान्वित कर पाएंगे। अपने अधूरे काम आज पूरे कर दें और चिंता मुक्त हो जाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगे, आपके प्रेम संबंध के लिए जो समय होंगे, आप दूसरों के लिए देखिए बात सुनने के लिए हमेशा तैयार रहती हैं और आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो आपकी ज़िंदगी और प्यार के बारे में दुनिया भर की बातें करता है। आपकी किस्मत अच्छी है, इस आदमी के साथ आपका रिश्ता ज़िंदगी भर के लिए बन सकता है। इस आदमी से अधिक से अधिक मिलने की योजना बनाएं और जब भी ज़रूरत पड़े इनकी मदद लेने में ना हिचकें, तो अभी आपके लिए बेहतर रहेगा। इसके उपरांत आपको अपनी नौकरी में प्रस्ताव मिल सकता है जो कि आपके कार्य क्षेत्र से अलग होगा। आपको देखिए दोनों क्षेत्रों को वापस में तोलना होगा ताकि आप सही करियर का निर्णय ले सकें। हालांकि ये आपके लिए काफ़ी चुनौतीपूर्ण भरा होगा, पर आप पूरी तरह से अपना कार्य क्षेत्र को ना बदलें। आप अपने परिवार या अपनी जिम्मेदारी को संगति का भी ले सकती हैं और कौन सा कार्य क्षेत्र आपके लिए उपयुक्त रहेगा। इसके उपरांत आज आप नकारात्मकता से भरी छली लोगों से दूर रहें, ये आपको भी नकारात्मक बनाकर सफल कर देने की कोशिश में लगे रहेंगे, जबकि आप अपनी मंजिल के बहुत करीब हो चुके हैं। शांति के लिए आप अपना अधिकतर समय अपने परिवार के साथ बिताएं और सारा बाकी काम कर लें। कुछ मीठी यादें सहेजने के लिए अपने कमरे में उनका फोटो लगा दें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगे, आपके दिनचर्या के लिए जो समय होंगे, आपका रुख अपनी लव लाइफ के प्रति काफ़ी नरम है, फिर भी आपको कई बार ऐसे स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है जहां लोगों की बातें और भावनाएं आपको अच्छी नहीं लगती। आप ऐसे लोगों से हुनर प्रभावित नहीं होंगे और ऐसे लोगों से आपको सच्चे प्यार की उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए। हाँ, वे अच्छे दोस्त आपके ज़रूर बन सकती हैं, लेकिन आपका जीवन साथी बिल्कुल नहीं बन सकती हैं। इसके उपरांत दोस्तों, आपके लिए जो समय होंगे, आपके कैरियर धनराशि फल के लिए जो समय होंगे, आज के दिन आपका दृढ़ संकल्प और आपकी कठोर मेहनत रंग लाएगी। ये मेहनत आपके उच्च अधिकारियों को दिखेगी, जो कि आपके आगे बढ़ने के लिए एक माध्यम बनेगी। इस चीज़ में आपका भाग्य का कम, जबकि आपकी मेहनत और लगन का ज़्यादा हाथ रहेगा। इसलिए दोस्तों, मन लगाकर काम करें, कामों में सफलता आपको जरूर मिलेगा और आपकी जो काम है बॉस देखकर काफ़ी ज़्यादा तारीफ करेंगे और हो सकता है कि आपका प्रमोशन आदि भी हो सकता है। इसलिए दोस्तों, अपने मेहनत में खूब सारा जो है समय लगाएं और मेहनत अच्छे से करें। ये समय आपके कैरियर के उड़ान का समय है और आपको सुनिश्चित करना है कि आप इस समय का पूरा सदुपयोग करें। दोस्तों, जानकारियों से अगर आप सहमत हैं, जानकारियां अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना।